आपका स्वागत है मैं हूँ डॉक्टर तरुना एसकॉर्ड हाली में एक बुरी खबर आई है कि जी हिंदुस्तान का एक चैनल बंद हो गया है जिससे करीवन साड़े तीन सो मीडिया कर्मी बेरोजगार हो गए ये एक ऐसे समय में खबर आई है जब मीडिया में अलरेडी इतना सैचरेशन है तो ऐसे में जो मीडिया कर्मी इस समय बेरोजगार हुए हैं उनके सामने एक बड़ा संकट है कि अब वो नई नौकरी कहां तलाश है और क्या वो अब दूसरा रोजगार करें तो ऐसे में जो अलरेडी मीडिया प्रोफिशन में हैं उनके लिए कुछ सलह है अगर वो कहीं मीडिया में काम कर रहे हैं या फिर अपना डिस्टल पैटफॉर्म चला रहे हैं तो उनको चाहिए कि वो अपना खुद का venture स्टाट करें अपना खुद का एक मीडिया हाउस स्टार्ट करें आज तो ऐसा बड़े बड़े जितने भी हमारे न्यूज एंकर रह चुके है बड़े बड़े जर्नलिस्ट रह चुके है चाहे उनमें पुन्य प्रसून वाजपेजी हो या फिर अभिसार शर्मा हो और अब तो खबर उड़ रही है NDTV के रवीश भी अब अपने चैनल पर आ गए है तो सभी लोग कही ना कहीं प्राइवेट चैनल पर काम कर रहे हैं अपने परसनल चैनल पर काम कर रहे हैं तो इसमें भी एक प्रोफेशनल तरीका है जो कि आपको करना चाहिए आपको दोनों तरह की खबरे देने की सुविधा रहती है आप इस पे वीडियो भी डाल सकते हैं और टेक्स न्यूस भी डाल सकते हैं वैसे तो आम तोर पर लोग यूट्यूब चैनल के थुरू डिजिटल मीडिया चला रहे हैं अपने न्यूस पोर्टल चला रहे है लेकिन उसमें एक खत्रा है क्योंकि आज यूट्यूब की पॉलिसी ऐसी है जो बहुत फेवरेबल है और जो डिजिटल मीडिया के लिए बहुत सपोर्टिव है उनको एक तरीके से टीवी जैसा ही बना कर रख दिया है लेकिन कल नजाने ये पॉलिसी इस क्या हो तो ऐसे में एक alternate source जरूर डेवलप करके रखना चाहिए वो एक website हो सकती है क्योंकि website आपकी property की तरह होती है इसे आप अपने नाम में book करते हैं domain purchase करते हैं hosting purchase करते हैं और जब तक आप चाहते हैं इसको run कर सकते हैं और इसकी साथ ही साथ खासियत ये भी है website चलाने के फायदे ये भी है कि आपको इस पे government की तरफ से advertisement भी मिल सकते हैं अगर आपकी website एक या दो साल पुरानी है तो आप state government policy के according या फिर central government policy के according अपनी website का impanelment भी करवा सकते हैं और साथ ही साथ उसमें आप सरकारी विग्यापन ले सकते हैं और private विग्यापन भी ले सकते हैं इसके अलावा कई राजिये तो ऐसे हैं जो website के जो पत्रकार है या editor है उनको accreditation भी दे रहे हैं accreditation यानि के मानेता मानेता जो है पत्रकारों के लिए काफी एक important चीज होती है तो वो मानेता भी digital platform के website के पत्रकारों को अब मिल रही है तो ऐसे में अपनी income का अपने रोजगार का एक alternate अगर आप generate करना चाहते हैं तो website हो सकती है website बनवाने से पहले कुछ चीज़े ध्यान रखनी चाहिए जैसे आप जिस भी company के services hire कर रहे है website बनाने वाले की तो आप ये ध्यान रखें कि उसका कही ना कही official पता आपके पास जरूर होना चाहिए अगर आप अपनी किसी जानने वाले व्यक्ति से website बनाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि वो हमेशा आपके संपर्क में रह सकता है क्योंकि बहुत सारी company वेबसाइट बनाने की खुली हुई है वो आए दिन खुलती है और आए दिन बंद हो जाती है तो ऐसे में जब आप website बनाकर अपना news portal रन कर रहे हैं तो जब वो पुराना हो जाता है उसकी access आपके पास ना हो तो यह आपके लिए बड़े नुकसान की बात हो जाती है तो आपको ध्यान रखना है कि हमेशा आपके पास में आपकी website का control panel जरूर होना चाहिए उसका login ID पासवर्ड जरूर होना चाहिए जिससे कि आप उसे हमेशा renew कराते रह सकें और आप चाहें तो इसे दो-तीन सालों के लिए एक खटे भी hosting purchase कर सकते हैं वैसे सबसे अच्छा यही होगा कि आप किसी known से अपनी website को बनवाए आजकल तो बहुत सारे आपके आसपासी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपना खुद का यह career website के रूप में कर रहे हैं तो आप website उनसे भी बनवा सकते हैं तो इस तरह अगर हम देखें तो आज की समय में जो मीडिया में दौर चल रहा है उसमें ऐसे में अपने आपको खुद को establish करना बहुत जरूरी है और website इस काम में आपकी बहुत मदद कर सकती है उमीद करते हैं यह वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा अच्छा लगे तो इसे like कीजिएगा, share कीजिएगा और subscribe भी कीजिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद